नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. ये वो बड़ी खबरें हैं जो आपको जानना जरूरी है और ये कोई टीवी अखबार नहीं दिखाएगा, इसलिए मैं कहता हूँ bahujanmedia ही सच्चा मीडिया है, social media ही bahujanmedia है। यूपी के लखीमपुर खीरी में दलित आकाश पासी को पुलिस वाले कस्टडी में पीट पीट कर हत्या कर दी। ये अंबेडकर पीपुल ने ट्वीट किया है। पीड़ित परिवार का आरोप है कि पुलिस वाले ने आकाश को चोरी के इल्जाम में जबरन पकड़ लिया, पाँच दिन थाने में बंद रखा, रोजाना थर्ड डिग्री टॉर्चर किया। परिवार वालों का कहना है कि छोड़ने के बदले में एक लाख रुपए की डिमांड भी की। परिजन इस बात पर अड़े हैं कि पहले दोषी पुलिसकर्मियों पर मुकदमा हो, उन्हें सस्पेंड किया जाए, साथ ही मुआवजा दिया जाए। ये अम्बेडकराइट पीपुल्स वॉइस ने दिया है। उसके बाद चंद्रशेखर आज़ाद ने भी इस ट्वीट को आगे बढ़ाया है, उन्होंने भी ट्वीट किया है, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं। और ये सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा लखीमपुर के फरधान थाने में चोरी के आरोप में तीन सितंबर से बंद दलित युवक आकाश राज को पुलिस ने इस बेरहमी से पीटा कि सात सितंबर को पुलिस की तब, उनकी तबीयत बिगड़ गई और लखनऊ में इलाज के दौरान तेरह तारीख की रात में उसकी मृत्यु हो गई। घटना बेहद दुखद है। मैं डीजीपी से मामले की निष्पक्ष जांच की मांग करता हूं और साथ ही मृतक आकाश के परिवार को एक करोड़ की आर्थिक मदद की भी मांग करता हूं। सोचिए, यूपी में यादव आरोपी तो इनकाउंटर, एक पटेल के घर में जाकर लोग जिंदा जला देते हैं, उन आरोपियों पर बुलडोजर नहीं चलता है, गोड़ में भी पैर में भी गोली नहीं मारी जाती है। तो दलित पिछड़ों पर क्या स्थिति है आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये स्क्रीनशॉट देखिए, शिवलिंग पर पैर रखकर पूजा करते देखकर हिंदू धर्म के ठेकेदार कुछ बोलेंगे, social media पर वायरल है, मुझे इसकी पता नहीं है। और ये आचार्य अनिरुद्ध है, social media पर टीवी वालों टाइम्स now ने इनको बैठा कर गोबर रख दिया, कहा कि इसको खाकर दिखाइए, इसका लेप लगाकर दिखाइए और इससे कैंसर भगाइए और इससे बच्चा पैदा कीजिए। ये भी social media पर वायरल है। और सोचिए, अभिषेक उपाध्याय ने लिखा, अब लगता है इनकी पत्रकारिता जाग गई है। अरविंद केजरीवाल को जमानत, संजय सिंह को जमानत, सिसोदिया को जमानत, शिबू हेमंत सोरेन को भी जमानत, लेकिन उमर खालिद, खालिद सैफी, शर्जील इमाम, मीरान हैदर को जमानत नहीं मिल रही है। कौन बचाएगा इनको? ये बड़ा सवाल है जो social media पर वायरल है और social media ही सच्चा मीडिया है। अनिल विज, हरियाणा के जो नेता हैं, उन्होंने कहा कि मैं भी मुख्यमंत्री पद का दावेदार हूं। अब देखते हैं कि वो भी शिकार कैसे चलता है। और मुल्ले ठुल्ले नहीं चलेंगे, यह नारा लग रहा है कांग्रेस शासित हिमाचल प्रदेश में, जहां हिंदुत्ववादी चरमपंथियों ने हिमाचल के पालमपुर कांगड़ा में मुसलमानों की दुकान तोड़ना शुरू कर दिया। आपकी मोहब्बत की दुकान हिमाचल प्रदेश में कब खुलेगी? कबीस अजीज जो पत्रकार हैं, इन्होंने सवाल पूछा है राहुल गांधी से। मैं फिर कह रहा हूं, बीजेपी से ज़्यादा तिकड़मबाजी कांग्रेस शासित प्रदेशों में होता है। कब तक मुस्लिम समाज के लोग नहीं समझेंगे, ये सबसे बड़ा सवाल है।
और दोनों का पॉलिटिक्स हिंदुत्ववादी ही पॉलिटिक्स है, बस फर्क इतना है बीजेपी ईमानदार है, खुल के बोलती है, कांग्रेस पीठ पीछू इस तरह से हाल करती है। और मुस्लिम हमलावर आए, वो अपने साथ घोड़े और मामूली सेना लेकर आए थे। कुछ दिन लूटपाट करके और लूट कर चले जाते। आने की लत लग गई, लूटने की बीमारी लग गई, इसके बाद लुटेरों का हुजूम उमड़ पड़ा। स्थानीय राजा, आठवीं शताब्दी के बाद की बात बता रहा हूँ, जो बुद्ध को कमज़ोर कह रहे हैं, सम्राट अशोक को कमज़ोर कर रहे हैं, जब भगवान महावीर जैन हुआ करते थे। स्थानीय हिंदू राजा आपस में छोटे छोटे राज्यों के लिए लड़ रहे थे। अधिकतर राजा व्यभिचारी थे, प्रशासनिक कार्यों से ज़्यादा रासलीला में रस लेते थे, एक दूसरे की बहन बेटी उठाकर ले जाते थे। इसमें कुछ राजा जैसे शिवाजी महाराज न होते, गुरु गोविंद सिंह न होते, महाराजा रंजीत सिंह न होते, यहाँ तक कि जो एक राजपूत राजा थे, इन लोगों ने ताकत दिखाई, मुगलों से भी लड़ने की ताकत दिखाई, अंग्रेजों से भी लड़ने की ताकत दिखाई। महाराणा प्रताप, इन लोगों ने कुर्बानियां दी, लेकिन भारत में ही इतने गद्दार राजा थे कि सबकी कुर्बानी बेकार चली गई। चाहे गुरु गोविंद सिंह साहब हों, चाहे महाराणा प्रताप हों, शिवाजी महाराज की कुर्बानी बेकार चली गई, संभाजी महाराज को धोखे से मारा गया। मुगलों को और अंग्रेजों को लाने में यहाँ के गद्दारों की बड़ी भूमिका थी, उनकी पहचान कीजिए। पंद्रहवीं शताब्दी में बाबर आया, बारह हजार सैनिक और बीस तोपों के दम पर उसने मुगल साम्राज्य की स्थापना की। ब्रिटिश अफसर रॉबर्ट क्लिव मात्र 750 ब्रिटिश सैनिकों के सहारे बंगाल ईस्ट इंडिया कंपनी की नींव रख डाली। किस बात का घमंड है, किस बात पर गर्व तलवार लहराते हैं? न गौरवशाली इतिहास है न अतीत है। कुछ गौरवशाली इतिहास है वो आठवीं शताब्दी से पहले का है। जब भारत बुद्धमय भारत था तो एक भारत था, सम्राट अशोक का भारत था, चंद्रगुप्त मौर्य का भारत था, नागवंश का भारत था। बाद में शिवाजी महाराज हो, महाराणा प्रताप हो, गुरु गोविंद सिंह साहब हो, इन सब लोगों ने लड़ाइयाँ लड़ी, लेकिन लड़ने वाले कुछ ही बच गए थे, गद्दार ज़्यादा थे। इसलिए आठवीं शताब्दी से लेकर संविधान बनने तक इस देश को गुलाम रखा गया। इस पर बात कीजिए ईमानदारी से। मैं दो दिन बाद सीएम पद से इस्तीफा देने जा रहा हूं, जब तक जनता अपना फैसला नहीं सुना देती। तो जेल जाने को भी पॉलिटिकल माइलेज बदल दिया है। और सूरज बौद्ध ने बढ़िया सवाल रखा है, जाति जनगणना के साथ साथ लैंड सेंसस, जमीनों की जनगणना हो, किनके पास जमीन नहीं है उनको जमीन दिया जाए, ये बड़ा सवाल है। और ये स्क्रीनशॉट देखिए, ये जौनपुर के रहने वाले फर्जी एनकाउंटर में मारे गए मंगेश यादव का महल तो आप लोगों ने देख ही लिया था। अब देखिए सिगरेट के लिए बदमाशों की गोली खाने वाले बनारस के शारदा यादव का शोरूम। सोचिए इस तरह के टपरी वाले दुकान को भी गोली मारी जा रही है जातिवाद में। भारत के बड़े स्कॉलर मौलाना महमूद मदनी का कहना है कि भारत सरकार को कानून बनाकर महंगी और खर्चीली शादियों पर रोक लगानी चाहिए। ये बिल्कुल सही है। अंबानी की शादी आप लोगों ने देखी होगी। और गणेश पंडाल में जातीय अत्याचार, राजस्थान के कोटा में जातिवादियों ने एक एससी बच्चे को नंगा करके पीटा और उसे नाचने के लिए मजबूर किया। क्षितिज गुर्जर, संदीप सिंह, गौरव सैनी और आशीष उपाध्याय, इन सभी गुंडों पर कार्रवाई की जाए। ये आरोपी तस्वीर दिखा नहीं दिखा सकता हूँ, ये सिर्फ खबर बता रहा हूँ।
संघी कायर हैं, उन्हें पता है कि पाला पुतिन से पड़ा है जो सीधा मरवा देता है, बेइज्जती से जिंदगी भली। ये आरएसएस वाले ने ब्रिटिश हुकूमत के सामने भी ऐसी ही सफाई देते रहते थे, you are most obedient servant. Priyanka Chaturvedi ने ट्वीट किया है, दरअसल एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, आप देखिए, जो हमारे एनएसए है, national security adviser Ajit Doval, वो किस तरह से एकदम सख्ते में है और पुतिन को कह रहे हैं कि सर हमारी जो यूक्रेन से मुलाकात हुई है उसमें कुछ खास बात नहीं हुई है। और आरजेडी के वरिष्ठ नेता शिवानंद तिवारी ने एक बार कहा था, चारा घोटाले में ब्राह्मण जजों की मंशा अभियुक्तों को सजा देने से ज़्यादा रुचि केवल लालू प्रसाद यादव के राजनीतिक भविष्य को डेमोलिश करने की थी। शिवानंद तिवारी की बात सही है, उन्होंने केस को करीब से देखा है किस तरह न्यायपालिका के द्वारा लालू प्रसाद यादव को खत्म करने की कोशिश हुई। लालू प्रसाद यादव उसी दिन मनुवाद की आंखों में किरकिरी बन गए जिस दिन उन्होंने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। उन्नीस सौ छियानवे में अटल बिहारी वाजपेयी की तेरह दिन की सरकार में पहली बार लालू प्रसाद यादव पर केस दर्ज हुआ। लालू प्रसाद यादव पर कठोर शिकंजा उन्हीं की पार्टी के प्रधानमंत्री श्री देवगौड़ा ने शासन में कसा गया। लालू प्रसाद यादव बिहार के मुख्यमंत्री और जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे। उन्हें पार्टी के नेताओं लालू प्रसाद यादव को मिटाने की कोशिश की। लालू प्रसाद यादव के खिलाफ पूरा इकोसिस्टम हो गया। इसके दो कारण हैं। मनुवादी शक्तियों ने लालू प्रसाद यादव को खतरे के रूप में देखा। उन्नीस सौ नब्बे के बाद बिहार में कोई ब्राह्मण या क्षत्रिय मुख्यमंत्री नहीं बन पाया। का दूसरा कारण, जनता पार्टी के भीतर ओबीसी नेताओं ने निजी महत्वाकांक्षा के चलते लालू प्रसाद यादव को किनारे लगाना चाहा। गाली खाई, जेल गए, अपमान सहन किया और सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा अपमान लालू प्रसाद यादव के परिवार का किया जाता है। सबसे ज़्यादा टीवी अखबार में लालू यादव का मजाक उड़ाया गया। इसके बावजूद लालू प्रसाद यादव का कोई माई का लाल मिटा नहीं पाया। उन्होंने सेक्रीफाइस किया तो आज भी हैं वो। तो ये तमाम बड़ी खबरें थी जो सोशल मीडिया पर वायरल है। आप लोग अपनी राय जरूर दीजिए। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।